विश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूं, कम MakeinIndia.
सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार। आज ये प्रेस वार्ता जो दिल्ली में प्रदूषण है उस विषय पे करी जा रही है और ये भारतीय जनता पार्टी की जिम्मेदारी है। जो प्रश्न जनता पूछ रही है वो इस मंच से हम सब जानते हैं, अरविंद Kejriwal भ्रष्टाचार के लिए जाने जाते हैं, अब निकम्मेपन के लिए और जो झूठे वादे करते हैं उसके लिए भी जाने जाते हैं। दम घुटकू प्रदूषण दिल्ली में है और ये प्रदूषण आम जनता के लिए खतरनाक है, लेकिन इन सबसे ज्यादा खतरनाक कोई है तो वो व्यक्ति है अरविंद Kejriwal. ये इसलिए भी खतरनाक है कि इनका मकसद केवल एक है कि ओछी घटिया राजनीति करें, पार्टी का विस्तार करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal जी, आपको सत्ता में करीब करीब 9-10 साल हो गए और आपने कोई ठोस कदम नहीं उठाया। ये जो खतरनाक प्रदूषण है इससे जनता को राहत मिले, और ये कहना गलत नहीं होगा, हवाओं में जो प्रदूषण का कहर है, हवाओं में जो प्रदूषण का कहर है, ये अरविंद Kejriwal के निकम्मेपन की लहर है। और मैं क्यों कहता हूं, मैं आपके सामने जो तथ्य रखने जा रहा हूं ये चिंताजनक है, निराशाजनक है।
एक ऐसा मुख्यमंत्री दिल्ली में है जिसको केवल रुपया कमाने से मतलब है, उसको अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करने से कोई मतलब नहीं है। 3 नवंबर 2022 अरविंद Kejriwal, 3 नवंबर 2022, दोहरा रहा हूं, एक साल पहले इसी तरह का प्रदूषण था। केंद्र पूरी सहायता कर रही थी पंजाब की सरकार को भी और दिल्ली की सरकार को भी। ये ठोस कदम उठाइए, प्रदूषण नियंत्रित होगा। लेकिन निकम्मे अरविंद Kejriwal ने और पंजाब सरकार भगवंत मान जी ने वो कदम नहीं उठाए। और मैं जो अब पढ़ने जा रहा हूं ये जनता का सवाल है। अरविंद Kejriwal 3 नवंबर 2022 को एक सवाल अरविंद Kejriwal से पत्रकार ने पूछा और कहा, जनता के फेफड़े खराब हो जाएंगे इस प्रदूषण से, आप क्या कदम उठा रहे हैं? जो अरविंद Kejriwal ने कहा उसका वीडियो नेट पे भी है, सोशल मीडिया में है, लेकिन शब्दशः मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। अरविंद Kejriwal कहते हैं, हम जिम्मेदार हैं जी, आज पंजाब में अगर पराली जलेगी तो हम जिम्मेदार हैं। हम अपनी जिम्मेदारी को समझते हैं, अपनी जिम्मेदारी को मानते हैं जी। केवल एक चीज मांग रहे हैं जनता से, अभी 6 महीने हुए हैं पंजाब सरकार के लिए कह रहे हैं, बहुत बड़ी है, कई सालों से यह समस्या चल रही है। अब ये शब्द अरविंद Kejriwal के हैं, इसको नोट करिएगा। क्यों निकम्मे, क्यों ढोंगी इनको जनता कहती है। एक साल और दे दो, अगले साल इसको ठीक करके दिखा देंगे। तारीख 3 नवंबर 2022, पूरे एक साल पहले। मैं पुनः दोहराता हूं, एक साल और दे दो, अगले साल इसको ठीक करके दिखा देंगे जी। एक साल पूरा हो गया जी। ये दुखद है। कल आप मीडिया से रूबरू हुए, दिवाली की शुभकामनाएं दी, लेकिन जो जनता सवाल पूछ रही है उसके बारे में आपने कुछ कहा नहीं अरविंद Kejriwal जी। और फिर प्रश्न आता है, अरविंद जी आप ही ने तो कहा है ना कि आप जादूगर हैं। तो अरविंद Kejriwal जी बोलते हैं, अब इतने सालों की समस्या को अगर मैं एक साल में ठीक कर दूं तो जादू ही तो है जी। यह अरविंद Kejriwal का वक्तव्य है। इस मंच से चुनौती देता हूं, जनता का मुद्दा उठाया है, ईमानदारी से उठाया है, आपका वक्तव्य बताया है। कृपया करके ईडी के समन से तो आप भाग निकले, डर गए, थर-थर कांपे। कम से कम जो सवाल जनता पूछ रही है आपके वक्तव्य को लेकर, इसके बारे में तो कुछ कहिए। अब देखिए, एक और बात विचित्र है अरविंद Kejriwal जी के बारे में। कागज पर हर समस्या का समाधान है इनके पास, लेकिन वो समाधान इनको कुछ समय बाद याद दिलाओ तो गजनी बन जाते हैं, वो भूल जाते हैं, एक नया शगुफा छोड़ देते हैं। मैं धन्यवाद देता हूं भारत की जागरूक मीडिया को, आज सुबह से ये स्टोरी चला रहे थे। आप याद करिए, अभी दो साल पहले ही अरविंद Kejriwal मीडिया से रूबरू हुए और कहा प्रदूषण खत्म हो जाएगा, मैंने स्मॉग टावर ढूंढ लिए हैं। स्मॉग टावर, स्मॉग टावर क्या थे? अकेले सीबी का, कनॉट प्लेस का जो स्मॉग टावर है, उसमें जनता की गाड़ी कमाई 25 करोड़ रुपया लगा, यह मीडिया रिपोर्ट्स में आया है। और जब आज प्रदूषण इस लेवल पे आ गया है, यह सीवियर के भी ऊपर है, 500 एक्यूआई से ऊपर पहुंच गया है, कई जगह 750, 800 बताया जा रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी वहां गए, मीडिया वाले भी गए। स्मॉग टावर की क्या हालत है? तो ये देखिए, एक तस्वीर मैं लेके आया हूं। स्मॉग टावर ताला लगा हुआ है। इसका तो श्रेय लेते थे आप अरविंद Kejriwal जी, 25 करोड़ रुपए आपने खर्च किए जनता के।
ये देखिए तस्वीर, ताला, निकम्मे मुख्यमंत्री की बुद्धि पर ताला और स्मॉग टावर पे भी यहां ताला लगा है। क्या यह सवाल नहीं पूछा जाएगा अरविंद Kejriwal जी? आज जनता कह रही है 25 करोड़ रुपए एक स्मॉग टावर में लगाए आपने, ऐसे कई टावर बनाए थे, आज वो बंद पड़े हैं। क्या ये जनता को हक है कि वो जाने कि ये बंद क्यों पड़े हैं जब इसकी आवश्यकता हो सकती थी और आप कह रहे थे इससे प्रदूषण खत्म करेंगे? तो ये कहना गलत नहीं होगा, ये स्मॉग टावर नहीं है, ये है अरविंद Kejriwal के भ्रष्टाचार का टावर। क्या ये टावर इसलिए बना था कि अरविंद Kejriwal जी की मंशा ये थी कि इससे प्रदूषण कम होगा? नहीं, जनता जान गई है ये टावर इसलिए बना था कि जब खर्चा करेंगे करोड़ों रुपया जनता का तो कुछ वसूली होगी, कुछ किकबैक आएगा, कुछ भ्रष्टाचार और कर पाएंगे। ये दूसरा बिंदु है। तीसरा बिंदु, तीसरा बिंदु बड़ा अहम है। यह समस्या गंभीर है क्योंकि आम नागरिकों की जिंदगी से जुड़ी है, उनके स्वास्थ्य से जुड़ी है, हमारे देश का भविष्य हमारे बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य से जुड़ी है, जो बुजुर्ग हैं उनके स्वास्थ्य से जुड़ी है। आप निकम्मे निठल्ले भ्रष्टाचारी हैं अरविंद Kejriwal, लेकिन आपके मंत्री कितने गैर जिम्मेदाराना बयान देते हैं यह भी मैं उजागर कर दूं। Delhi सरकार के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय, इनसे एक सवाल पूछा, इनसे कहा Delhi में प्रदूषण इतना बढ़ गया है, आप क्या कर रहे हैं? कुछ साल पहले तक कहते थे कि Punjab में जो सरकार है और कांग्रेस की सरकार थी उसकी वजह से Delhi की हवा दूषित है। अब लेकिन परेशानी क्या है कि Punjab में भी पापी आपकी सरकार है। तो अब गोपाल राय कहते हैं कि नहीं, ये केंद्र सरकार की वजह से है। एनवायरमेंट मिनिस्टर खुद कह रहा है कि मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है।
और एक और न्यूज है, देखिए क्या शोभा देता है ऐसे समय जब दिल्ली के नागरिक उम्मीद रखते हैं कि उनका मंत्री इस प्रदूषित हवा को कुछ ठोस कार्रवाई करके कम प्रदूषित बनाएगा, तो उनका वक्तव्य आता है ये बाहरी ताकतों की वजह से है। बाहरी, अच्छा कोविड का संकट आता है तो वो बाहरी लोगों की वजह से आता है, बेड नहीं थे तो वो बाहरी लोगों की वजह से थे, प्रदूषण की परेशानी भी बाहरी लोगों की वजह से है। ये कैसी विषैली सोच है, इस पे अरविंद Kejriwal को जनता से माफी मांगनी चाहिए। और दिल्ली को अगर गैस चेंबर में किसी ने परिवर्तित कर दिया है तो जैसा मैंने पहले कहा, वो जहरीली अरविंद Kejriwal और गोपाल राय की सोच है। और जनता इस वक्त अरविंद Kejriwal से नाराज भी है, आक्रोशित भी है। और ये जो वायु गुणवत्ता अति गंभीर श्रेणी से भी ज्यादा खतरनाक हो गई है, ये सवाल जो पूछ रहे हैं हम इस मंच से, इसका उत्तर अरविंद Kejriwal को देना चाहिए। अरविंद Kejriwal जी, पिछले 10 साल में आपने क्या ठोस कदम उठाए जिससे कि दिल्ली के जो नागरिक हैं उनको प्रदूषण से राहत मिले? दूसरा, आपका अपना वक्तव्य है कि एक साल के अंदर मैं जादू कर दूंगा जी और हवा ठीक हो जाएगी जी। तो अरविंद जी, कृपया करके यह बताइए, इस साल आप कितने साल का समय लेंगे? कहीं ऐसा ना हो जनता लताड़े और आपको आगे मौका भी ना दे कि आप ऐसा वक्तव्य दे सके, सत्ता परिवर्तन भी हो जाए। तीसरी बात, आपके मंत्री को दिल्ली की जनता से माफी मांगनी चाहिए कि वो जिम्मेदारी लेने की बजाय ठीकरा कभी किसी और सरकार पे फोड़ते हैं, कभी केंद्र सरकार पे और कभी जो भारत के और नागरिक हैं उन पे फोड़ते हैं, जबकि पूरा भारत और दिल्ली जानता है कि पूरे भारत का सबसे निकम्मा मुख्यमंत्री, निठल्ला मुख्यमंत्री कोई है तो अरविंद Kejriwal है। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई प्रश्न हो तो मैं ले लूंगा।
गौरव भाई, मैं आनंद कुमार सिंह हूँ भारत 24 से। आपने जो ताला दिखाया, दरअसल वो आ, दिल्ली सरकार ने कॉन्ट्रैक्ट दिया था टाटा को, पैसे ना भुगतान करने की वजह से उन्होंने कर्मचारियों को भी निकाल दिया और उसको भी शट डाउन कर दिया।
हम्म।
और एक एडिशनल ये है कि कुछ दिन पहले एक मीटिंग हुई थी Punjab में जहाँ खुद एचएम उनकी हेड थे, तो उसमें यही एलजी भी Delhi के गए हुए थे, उसमें यही लीडिंग हुई थी कि पराली एक ऐसी समस्या है जो the-, the-, सर्दियों में आने के दौरान Delhi गैस चैम्बर में तब्दील हो जाती है, लेकिन जब देखा गया उसमें पराली के बाद भी कोई कुछ काम नहीं हुआ और ये जो बंद करा है वो है ही।
नहीं, मैं पहले तो आपकी बात को ही आगे बढ़ाते हुए ये कहूँगा, स्मॉग टावर का कॉन्सेप्ट श्रेय लेना और प्रदूषण की समस्या खत्म हो जाएगी, ये अरविंद Kejriwal का वक्तव्य है। आप मुझे बता रहे हैं कि ये ताला इस कारण से लगा है। मैं ये सवाल अरविंद Kejriwal से पूछना चाहता हूँ कि पहली बात ताला लगा ही क्यों है, और दूसरा और क्या विकल्प ढूंढा आपने कि यह प्रदूषण Delhi की जनता को इस तरह से प्रताड़ित ना करे। और मैं आपको एक बात और बताऊँगा, ये आंकड़े इस साल के भी आ जाएँगे, लेकिन पिछले साल के कुछ आंकड़े मेरे पास हैं। जब हम प्रेस वार्ता करते हैं बड़ी जिम्मेदारी से करते हैं। केंद्र सरकार ने बिना भेदभाव किए तमाम प्रदेश, जिसमें Punjab, हरियाणा, Delhi, उत्तर प्रदेश, सबके साथ बैठक भी करी और सहायता भी दी। पिछले साल Punjab को केंद्र से तेरह सौ सैंतालीस करोड़ रुपए की सहायता मिली, हरियाणा को छह सौ तिरानवे करोड़। लेकिन दुख की बात यह है, जहाँ एक तरफ हरियाणा में पराली जलाने के मामले कम हुए थे, Punjab में ये करीब तैंतीस प्रतिशत बढ़ गए थे। और इसके साथ ही आज जो सवाल पूछा जाएगा वो ये भी है, केंद्र सरकार ने ऐसी मशीन बायो डिकम्पोजर्स भी उपलब्ध कराए थे Punjab सरकार को, जिसका या तो इस्तेमाल नहीं हुआ और या वो मिले ही नहीं कहा गए। आज अरविंद Kejriwal से क्या यह पूछा जा सकता है कि आपने क्या वो ढूंढ लिए हैं? ये जो सहायता केंद्र से आई है, इसका सदुपयोग Punjab की सरकार में आपने सुनिश्चित किया या नहीं किया? और इसीलिए मैं आपको दो पहलू बता रहा हूँ कि एक अरविंद Kejriwal की निकम्मी निठल्ली सरकार जो कि केवल ठीकरा फोड़ती है, दूसरी तरफ एक केंद्र की सरकार है जो बिना भेदभाव किए स्वास्थ्य, जनता की जान, इसकी कीमत जानती है और हर संभव मदद प्रदेश सरकारों की करती है। Anyone else?
गौरव, गौरव जी, आज जो गोपाल राय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की सुबह, उनका ये कहना है कि ऐसा लगता है कि यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री एग्जिस्ट ही नहीं करती है, क्योंकि वो प्रोएक्टिव नहीं है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हरियाणा और जो उत्तर प्रदेश में जो सरकारें हैं आपकी, जरा उनसे भी पूछें कि उनकी तरफ से क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं जब केंद्र सरकार कहती है कि हमने मदद की या मीटिंग्स ली सारे राज्यों की।
देखिए, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कई बार कि पापी आपकी ये जो सरकार है दिल्ली में, अरविंद Kejriwal के मंत्री खुद ही अरविंद Kejriwal जी की बात काट देते हैं। दिल्ली की हवाओं में जो प्रदूषण है, इसमें सबसे ज्यादा योगदान अगर कहीं से होता है तो वो पंजाब में जो पराली जलाई जाती है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये अरविंद Kejriwal जी जब मुख्यमंत्री थे स्वयं कहते थे। तो अगर ये बात सत्य है तो क्या आज शोभा देता है कि गोपाल राय अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन ना करते हुए इधर उधर ठीकरा फोड़ें? क्या यह बेहतर नहीं होगा कि दिल्ली की पापी आपकी सरकार पंजाब में जो पापी आपकी सरकार है उसके साथ तालमेल बैठाए? और जो प्रश्न हम पूछ रहे हैं, मैं समझता हूं कि राजनीति से ऊपर उठकर यह हर पत्रकार मानेगा कि इन प्रश्नों के उत्तर जनता मांग रही है। मैं तो चुनौती दे रहा हूं, अरविंद Kejriwal जी में अगर हिम्मत है तो इस विषय पे प्रेस वार्ता करके जो तथ्य मैं आपके समक्ष रख चुका हूं उस पे एक वक्तव्य दे दे। और साथ में केंद्र सरकार हर ठोस कदम उठा रही है, पिछले साल भी उठाया, मेरे पास पूरी सूची है, कुछ मैंने आपसे साझा की है। दिल्ली की सरकार को, अरविंद Kejriwal को भी चाहिए कम से कम बिंदुवार तरीके से वो दिल्ली की जनता को आश्वस्त करें और बताएं कि क्या ठोस कदम अरविंद Kejriwal की सरकार उठा रही है। Thank you.